प्रभु यीशु मसीह के नाम से एक बार फिर आप लोगों को जय मसीह की। आज की वीडियो जो है वो मिस मत करना, क्योंकि आज की वीडियो में आपको बहुत कुछ पता चलने वाला है, क्योंकि आज मैं डायरेक्ट एक्सपोज करूंगा bajinder को। तो आज की वीडियो मिस मत करना, क्योंकि आज की वीडियो में आपको बहुत सारा बाइबलीय गुण पता लगने वाले हैं पास्टर्स के बारे में, हम्म, कि पास्टर जो है, एक पास्टर कैसा होना चाहिए। कल मैंने वीडियो बनाया था prophet bajinder के ऊपर, और उसके कुछ चमचों ने कल कमेंट्स किए हैं मेरे वीडियो में, और वो कह रहे हैं कि भाई, कुछ लोग ऐसे कह रहे थे, भाई परमेश्वर का जो चर्च है वो सब के लिए खुला है, कोई भी आ जा सकता है। देखिए, परमेश्वर का चर्च सब के लिए खुला है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन परमेश्वर का चर्च जो खुला है सब लोगों के लिए, वो किस लिए है? वो उद्धार देने के लिए, प्रभु में विश्वास करने के लिए, प्रभु के बारे में सीखने के लिए चर्च खुला है सबके लिए। ना कि तुम आके फिल्मी गाना गाओगे, फिल्मी डायलॉग, गंदा गंदा डायलॉग मारोगे। इन्होंने इतना गंदा गंदा डायलॉग मारा है, आप लोग चेक करो इंटरनेट में, आपको मिल जाएगा।
ਇੰਨੇ हैंडसम जवान और ਅਮੀਰ ਮੁੰਡੇ ਆਏ ਹੋ। ਇਹ ਸਭ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, मैं धीरे धीरे जवान हो ही रही थी ना।
स्यापा।
एनीवेज, शादीशुदा होने से कुछ नहीं होता, इंसान की नीयत खराब होनी चाहिए।
ये चर्च है या कोई क्लब घर है या कोई स्टेज है? चर्च में इनका ये हो रहा है कि ये लोग क्या कर रहे हैं, व्यभिचार को बढ़ावा दे रहे हैं। शादीशुदा होने से कुछ नहीं होता, इंसान की नीयत खराब होनी चाहिए। <laughs> तो व्यभिचार को किस तरीके से बढ़ावा दिया जा रहा है हम देख सकते हैं साफ-साफ। और बहुत लोग मुझे बोल रहे थे कि भाई आप गलत हो, bajinder singh ना इन लोगों का आत्मा बचाना चाहते हैं। bajinder singh है कौन यार, मुझे ये बताओ पहले। वो जो आत्मा बचाएगा वो, वो क्या परमेश्वर है? हम्म? जो आत्मा बचाएगा? आत्मा केवल परमेश्वर बचाता है, कोई भी इंसान इस संसार का आत्मा नहीं बचा सकता है, केवल कोशिश कर सकता है।
छोटी सी उम्र में मुझे बहुत अच्छी लगती थी महिमा चौधरी जी।
मुझे तो अभी भी बहुत अच्छी लगती है महिमा चौधरी।
हालेलुया। छोटी सी उम्र में मुझे महिमा चौधरी बहुत अच्छी लगती थी। वहाँ गुलशन ग्रोवर आके बोलता है हमें तो अभी भी अच्छी लगती है। हालेलुया। देखो, ये परमेश्वर की निंदा नहीं है तो क्या है? यहाँ पर व्यभिचार की बातें चल रही हैं और यहाँ पर ये लोग हालेलुया बोल रहे हैं, परमेश्वर की महिमा हो। कैसे कैसे लोग रहते हैं।
I am only 22 year old, hot, sexy and glamorous girl. Hallelujah.
Hot and sexy church के अंदर ऐसे शब्द इस्तेमाल किए जा रहे हैं। I am 22 year hot and sexy girl, और यहाँ पर हालेलुया। अरे यार तुम लोग विश्वासी हो, अपने आप को विश्वासी बोलते हो, क्या बोलूं यार मैं, मैं बोलूं क्या? तुम लोग विश्वासी कहलाने के लायक नहीं हो जो इतने गंदे गंदे जोक्स में हालेलुया हालेलुया कर रहे हो। शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए। छी छी छी।
मैं वो बला हूँ जो शीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ।
महिमा चौधरी को हम पहले बुलाएंगे, जोर से तारीफ करेंगे यीशु के नाम में। और मैं महिमा चौधरी को थोड़ा देखना चाहता हूं दूर से बैठ के।
पर शायद मेरी पत्नी भी दूर से मुझे देख रही होगी, घूर रही होगी। और मैं महिमा चौधरी को थोड़ा देखना चाहता हूं दूर से बैठ के।
चर्च इसलिए नहीं है, नाटकबाजी करने के लिए नहीं है चर्च, ठीक है, तुम्हारा नौटंकी करने के लिए नहीं है। चर्च है केवल प्रभु के बारे में जानने के लिए, बपतिस्मा लेने के लिए चर्च है। अंजलि क्या बोल रहा था, मैं तुम्हें भूलने नहीं दूंगा, ऐसा कुछ ऐसा डायलॉग मार रहा था सुनील शेट्टी। फिल्में गाने गा रहे थे, नौ लखा मंगा दे ओ मेरे यार, इसलिए चर्च नहीं है।
मुझे नौ लखा मंगा दे रे ओ सैया दीवाने, तुझे नौ लखा मंगा दे रे ओ सैया दीवाने।
और दूसरी बात, ये लोग, इन लोगों ने ना परमेश्वर का जो पुलपिट होता है ना, पुलपिट जो सामने जाके वचन देते हैं या सामने जाके कुछ भी कहना हो तो कहते हैं, तो परमेश्वर के पुलपिट को इन्होंने मजाक बना दिया है। जबकि बाइबल नए विश्वासियों को भी मना करती है पुलपिट में खड़ा होने से। आपको अगर विश्वास नहीं तो मैं अभी आपको वचन का रेफरेंस दूंगा। और ये लोग फिल्म एक्टर लेके आ रहे हैं, जो, जो नए विश्वासियों तो रहने दो, ये लोग तो अन्य जाति हैं जो प्रभु को जानते भी नहीं है, उनको पुलपिट के आगे खड़ा कर रहे हैं और पुलपिट के आगे ये लोग अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं, जो कि बाइबल के हिसाब से गलत है। मैं रेफरेंस अभी दूंगा बाइबल का, तो चलिए शुरू करते हैं। वेल, अगर आप पहला तीमोथी तीन छठवां वचन पढ़ेंगे, फिर यह कि नया चेला ना हो, ऐसा ना हो कि अभिमान करके शैतान का सा दंड पाए। कहने का मतलब यह है, ये, ये अग, ये वचन जो है अगर आप एक से पढ़ते जाएंगे तो यहाँ पर अध्यक्ष होने के लिए बोल रहा है कि जो अगर अध्यक्ष होना चाहे वो नया विश्वासी नहीं होना चाहिए। नए विश्वासी को आगे खड़े होने होके सिखाने का अधिकार भी नहीं दिया गया है, बाइबल में मना किया गया है। तो ये लोग तो भाई प्रभु को जानते ही नहीं है।
I am only 22 year old, hot, sexy and glamorous girl. Hallelujah!
तो ऐसे लोगों को तुम लेके आ रहे हो, चर्च का पुलपिट दे रहे हो, और यहाँ पर आके इतने गंदे गंदे जोक्स मार रहे हैं, व्यभिचार को बढ़ावा देने वाले। और ये bajinder singh खुद, महिमा चौधरी मुझे बहुत अच्छी लगती थी, हाँ मैं महिमा चौधरी को देखना चाहता हूँ, ओ हम्म, करता है जीभ निकाल के। जबकि बाइबल मना करता है, नए विश्वासियों को भी अधिकार नहीं देता कि पुलपिट के आगे जाके कुछ सिखाने का अधिकार नहीं। तो फिर अन्य जातियों को पुलपिट में खड़ा होने का अधिकार तो भाई तुम छोड़ ही दो, नए विश्वासियों को भी अधिकार नहीं है। prophet bajinder singh ये सब क्यों करता है? क्यों? क्योंकि ये पहली बात पास्टर होने के लायक बिल्कुल नहीं है। पास्टर होने का 24 क्वालिटीज़ है, मैंने वीडियो बनाया, आप लोग देख लेना, उसमें ये बिल्कुल खरा नहीं उतरता है। दूसरी बात, ये एक झूठा Prophet है।
झूठा Prophet कैसे? क्योंकि देखिए पुराने समय में क्या होता था, परमेश्वर समय के हिसाब से एक Prophet चुनता था, लाखों हजारों नहीं। आज prophet bajinder, वो Prophet, ये Prophet, ये बर्तन मांजने वाला Prophet, झाड़ू मारने वाला Prophet, ये ऑफिस का घंटी बजाने वाला Prophet, सारे के सारे Prophet बने बैठे हैं। हम्म? Prophet अभी के समय में कोई भी Prophet नहीं है अभी के समय में। क्यों? क्योंकि बाइबल कंप्लीट हो चुका है। उस समय में बाइबल से बात नहीं कर सकता था क्योंकि बाइबल इनकम्प्लीट था, अधूरा था, तो इसीलिए अभी के समय में कोई भी Prophet नहीं है। और एक समय में एक Prophet चुनता था। अभी इतने सारे Prophet कहाँ से आ गए भाई? क्या सा-, इतने सारे Prophet को चुनेगा? नहीं ना। इंडिया के लिए अगर चुनेगा भी तो, भारत के लिए अगर चुनेगा भी तो एक को चुनेगा ना। अभी भारत में देखो हजारों लाखों Prophet पड़े हुए हैं। तो ये Prophet नहीं है, इसको हम वचनों से जांचेंगे अभी। चलिए जांचते। तो झूठे Prophet यानी झूठे भविष्यवक्ता को कैसे पहचाने? वेल, इसका जवाब हमें बाइबल में ही मिलेगा। अगर आप बाइबल व्यवस्था विवरण की पुस्तक यानी Deuteronomy 18 22वां वचन पढ़ेंगे तो यहाँ पर दिया गया है कि हम झूठे Prophet यानी झूठे भविष्यवक्ता को कैसे पहचान सकते हैं। तो पहचान ये है कि जब कोई नबी यानी Prophet या भविष्यवक्ता, जब कोई नबी यहोवा के नाम से कुछ कहे तब यदि वह वचन ना घटे और पूरा ना हो जाए तो वह वचन यहोवा का कहा हुआ नहीं, परंतु उस नबी Prophet या फिर भविष्यवक्ता ने वह बात अभिमान करके कही है। अभिमान मतलब अपने मनमर्जी से, तो उससे भय ना खाना। तो यहाँ पर साफ-साफ बाइबल में दिया गया है कि अगर आप Prophet को पहचानना चाहते हैं, झूठे Prophet, झूठे भविष्यवक्ता को आप कैसे पहचान सकते हैं कि अगर उसने कोई भी बात कही है और वो ना घटे उसकी, अगर एक भी बात उसका गलत हो गया, क्योंकि परमेश्वर से तो भाई कोई मिस्टेक नहीं होता है ना, इंसान से मिस्टेक होता है, परमेश्वर से गलती कभी नहीं होती है। तो परमेश्वर जितने भी बार भविष्यवाणी करते थे पुराने नियम में, सब पूरा होता था। हम्म? लेकिन जो इंसान करेगा वो अगर 99% भी सही हो जाए किसी इंसान का, ऐसे कई पंडित हैं, ऐसे कई बाबा हैं जो निन्यानवे प्रतिशत, 99% सही भविष्यवाणी कर देते हैं। मैं खुद जानता हूँ कितनों को पर्सनली, ऐसे कितने हिंदू बाबाओं को जानता हूँ हमारे गांव में, जो ऐसा ऐसा भविष्यवाणी करेंगे जो एक्यूरेट हुआ है। हम्म? जैसे अगर मैं बताऊं तो कुछ साल पहले हमारे परिवार में, एक नाम नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि मेरे परिवार सारे के सारे मसीह में नहीं है, तो पंडित ने कहा कि देहांत होने का खतरा है, लेकिन वो जो व्यक्ति थे उन्होंने विश्वास नहीं किया क्योंकि वो व्यक्ति जो है मेरे फैमिली में थोड़े मॉडर्न ख्यालातों के थे, वैसे हिंदू थे लेकिन मॉडर्न ख्यालातों के थे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो बाबा ने भविष्यवाणी किया तो वो सच्चा है, नहीं। मेरे कहने का ये मतलब है कि इंसान 99% सही हो सकता है, लेकिन परमेश्वर 100% सही होगा। लेकिन जो झूठा नबी होगा वो 99% सही होगा, कुछ ना कुछ तो मिस्टेक कर देगा। तो बाइबल हमें बताती है कि आप कैसे पहचान सकते हैं झूठे नबी, झूठे Prophet, झूठे भविष्यवक्ता को। अगर कोई ऐसी बात उसने कही हो या भविष्यवाणी उसने कही हो जो सही ना हुई हो, तो आप जान जाओ कि वो झूठा है, परमेश्वर की तरफ से नहीं है। तो ऐसा ही ब-, bajinder singh जी ने ऐसे कुछ भविष्यवाणियाँ की हैं जो सच नहीं हुई है। चलिए देखते हैं। 5 जनवरी 2020 को मतलब इलेक्शन चल रहे थे, तो bajinder singh भविष्यवाणी करता है कि मैं भविष्यवाणी करता हूँ कि इस बार दिल्ली का सीएम जो होगा वो पुराने चेहरे नहीं होंगे, वो पुराने चेहरे नहीं होंगे। पुराने चेहरे मतलब उस समय में केजरीवाल सीएम था दिल्ली का, तो बोलता है सी, कि सीएम जो है वो केजरीवाल नहीं होगा, खिलने वाला है, कुछ खिलने वाला है। मतलब, मतलब यही कि कमल का फूल खिलने वाला है, यानी बीजेपी से कोई सीएम बनेगा दिल्ली का। bajinder singh ये भविष्यवाणी करता है, लेकिन वो सरासर गलत होता है, क्योंकि 2020 में फिर से केजरीवाल ही सीएम बनता है दिल्ली का। इसका खुलासा हमारे ग्लोरी अपोलोजेटिक्स के भाई ने ही कर दिया है, फ्रांसिस ने।
आपको बता रहा हूं, कुछ लोगों को पता लगेगा दिल्ली में, दिल्ली में इलेक्शन है ना, कौन जीतेगा? <laughs> हर के नाम पे केजरीवाल। नहीं, मैं नहीं कह रहा हूं, मैं नहीं बोल सकता, फिर बाद में हम इस बात के लिए नहीं बनाए गए, मेरी तरफ से जो मर्जी जीते, लेकिन मैं कह रहा हूं कुछ सीटें ऐसी आएंगी, कुछ सीटें ऐसी आएंगी, कुछ लोग विवाद बना लेते हैं और बाद में घूम फिर के आपको वो चेहरा नहीं मिलने वाला, आपको वो चेहरा नहीं मिलने वाला जो साहब पहले देखा आपने। बोला हालेलुया। समझ रहे हो? कईयों के तो वोट कार्ड भी नहीं बने हुए दिल्ली के अंदर। अपने कार्ड बनाओ, अपने वोट कार्ड बनाओ। मैंने आत्मा में देखा कि खिलने वाला है, कुछ खिलने वाला है, बस कोड वर्ड में बोल रहा हूं। <laughs> आपका स्माइल खिलने वाली है। तारीफ करो जोर से, बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया। खिलता कौन है? नहीं नहीं, मैं नहीं बोल रहा हूं, आप बोल रहे हो। बोलो हालेलुया।
लेकिन 2020 में केजरीवाल फिर से सीएम बन जाता है, जो ये बात साबित करता है कि ये परमेश्वर की तरफ से कोई Prophet वॉफेट नहीं है। हाँ, ये शैतान की तरफ से है। शैतान के पास भी शक्तियां हैं भविष्यवाणियां करने की, ये करने की, वो करने की, हाँ, बहुत सारी शक्तियां हैं उसके पास। क्योंकि अगर परमेश्वर की तरफ से कोई भी भविष्यवाणियां होती हैं, एक भी गलत नहीं होगा, एक भी गलत नहीं होगा, गारंटी। अगली भविष्यवाणी इसने करी जिसका मैंने खुद ही खुलासा किया था कि ये कहता है कि एक दिन सलमान खान मेरे स्टेज में मेरे साथ होगा, यहाँ आएगा।
लेकिन <laughs> पहले देखो,
कितने लोग बिग बॉस चैनल देखते हैं? वहां से फोन आया कि हम prophet bajinder को बिग बॉस में बुलाना चाहते हैं। मैं नहीं जाऊंगा। हाँ, मैं सलमान खान को जरूर अपनी प्रार्थना से यहीं बुलाऊंगा। आपको बता रहा हूं कि वो एक दिन आएगा और वो उस दिन वो जब आएगा तो यहाँ गवाही देगा। तो मैं बता रहा हूं, मैं भविष्यवाणी कर रहा हूं यीशु मसीह के नाम में।
तो ये भविष्यवाणी भी इसकी गलत हो गई। सलमान खान <laughs> इसने 1 करोड़ देने का वादा किया होगा, सलमान खान 1 करोड़ में मानेगा नहीं भाई, वो टॉप का एक्टर है अभी के जो हालात है उसमें, उसके हिसाब से वो कम से कम 5 करोड़ तो लेता है <laughs> तो वो 1-2 करोड़ में नहीं मानने वाला। तो इसने कोशिश किया होगा सलमान खान को लेके आने का, तो वो आया नहीं, तो इसका ये भविष्यवाणी भी गलत हुआ। तो इससे साफ जाहिर हो जाता है बाइबल के हिसाब से कि ये एक झूठा भविष्यवक्ता है। वैसे अभी के समय में कोई भी भविष्यवक्ता नहीं है। क्यों? क्योंकि, क्योंकि भविष्यवक्ताओं की पुस्तक हमारे पास है। अभी भविष्यवक्ताओं की जरूरत नहीं है। पहले भविष्यवक्ताओं की जरूरत थी। क्यों? क्योंकि भविष्यवक्ताओं की पुस्तक अधूरी थी। अभी ये कंप्लीट है और अभी, अभी प्रभु किसी को भी नहीं भविष्यवाणी देता है। और अभी भी अगर कोई कहता है कि देता है, भविष्यवाणी होता है, अभी भी होता है, तो मेरे भाई तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, तुम पापा के पीछे जाओ। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो इधर ही रखते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिला होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्रभु यीशु मसीह आप सबको आशीष दे। जय मसीह की। झूठे भविष्यवक्ताओं से दूर रहो। अरे यार, इतने दिनों से मुझे पेट खराब हो रहा है, भविष्यवक्ताओं के पास जाना पड़ेगा। क्यों पेट दर्द कर रहा है?
हेलो,
वालेकुम सलाम।
कौन बात कर रहे हैं?
मोहम्मद विलायत बात कर रहा हूँ जी, सांगड़ से।
जी, क्या कहना चाहेंगे?
मैं डॉक्टर साहब से बात करना चाहता हूँ।
जी फरमाइए।
डॉक्टर साहब आपको सुन रहे हैं।
जी डॉक्टर साहब, दो तीन दिन हो गए मुझे टट्टी नहीं आ रही।
क्या नहीं आ रहा आपको? हेलो, अच्छा, आई थिंक लाइन ड्रॉप हो गई है।
दो तीन दिन हो गए।
हाँ, मैं खुद इनकी बात को।
अरे टट्टी नहीं आ रही उसको, टट्टी नहीं आ रही, कुछ तो इलाज कर दो यार बेचारे को। गया नहीं हूँ। <laughs> चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। <laughs>